हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस यूनिकॉर्ड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे B.Ed vs BTC को लेकर बड़ा खबर, बड़ी खबर यह है, हाई कोर्ट आर्डर जारी हुआ कल। इलाहाबाद हाई कोर्ट से लखनऊ खंडपीठ ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर आर्डर जारी किया, तो इसमें चयनित बीएड बाहर नहीं हो निकाले जाएंगे, बिल्कुल ऐसी खबर ही भी है और ऐसा जजमेंट में लिखा भी है। बीएड पर सरकार लेगी फैसला, जैसे कि हमने थंबनेल में लगा रखा है। कल इनका जजमेंट आता है और जजमेंट में बहुत सारे कह रहे हैं कि बस जज इनको बीएड को बाहर होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। बीएड बिल्कुल शामिल है और कहीं पर ये बात का जिक्र नहीं किया गया है। बस उनके आ, सर्विस डायरी में भी चेंज करने की बात कही गई थी और उसमें कहीं कोई चेंजेज नहीं है। नेचुरल कंडी देखें creation neutral creation in two thousand twenty high court Lucknow eight zero nine seven eight D B court number था, writ petition number nine four one two oblique two thousand twenty three और श्याम बाबू एंड अदर्स तीन सौ बारह आदर्श थे। जो state of UP through Allahabad chief secretary basic education department Uttar Pradesh Lok Sabha and others. Counsel petitioner थे राजेश कुमार, राजीव कुमार त्रिपाठी और एसएससी विजय सिंह और सुधांशु चौहान। ऑनरेबल जस्टिस ऑनरेबल थे अतुर रहमान मसौदी जी और ऑनरेबल प्रकाश ओम प्रकाश शुक्ला जी थे, जो कि इसमें जजमेंट पे दिए पिटिशनर थे, आप देख सकते हैं श्याम बाबू जी का। और ये था उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को बाहर करने की और बाहर करने की बात थी, जो बीएड और बीटीसी का मामला था। चलिए देख लेते हैं, इसमें बहुत सारे कल पाँच छः दस पेज का पन्ने का जजमेंट आता है, लेकिन कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बताना चाहेंगे। It is not to it is not case of the state UP is not agree to implementation of communication issued by NCTE four nine two thousand twenty that being dang we we see no reason of petitioner assail to amendment made of the rule where the notified the furnished NCT notification two thousand twenty eight छः दो two thousand twenty eight दो हज़ार अठारह। Once the NCT issue the instruction implementation honourable apex court in judgment of the letter inspired in the case. कहने का मतलब वही है, आप देख सकते हैं आज के पेपर में भी ये चीज़ है। हाई कोर्ट ने एनसीटी के पत्र के संदर्भ में सरकार को दिए निर्देश, प्राथमिक अध्यापक भर्ती में बीएड पर निर्णय लेगी सरकार। साफ साफ इसमें कहा गया है कि देखिए, और दूसरी बात है, जजमेंट में कहीं ये नहीं कहा गया है कि बीएड बाहर होगा, बस उसमें उनको उनके सर्विस डायरी में जो संशोधन थे, जो एनसीटी ने दो हज़ार तेईस में दो हज़ार अठारह में जो चीज़ें संशोधन करने की बात कही, तो उसमें हाई कोर्ट ने कह दिया कि भाई ठीक है, उसमें सरकार अपने अनुसार संशोधन करे, जैसे कि एनसीटी के आर्डर के अनुसार पर। लेकिन इसमें कहीं ये नहीं कहा गया है कि बीएड को बाहर किया जाए, उनकी नौकरी का कोई खतरा भी नहीं है। और उसमें सिंपल सी बात, दूसरी भी बात कही गई है, हाई कोर्ट ने साफ साफ कहा इसका इस पर निर्णय सरकार लेगी, बीएड को क्या करना है इस पर निर्णय सरकार लेगी, क्योंकि भाई जो सुप्रीम कोर्ट का आर्डर आ गया दो हज़ार अठारह का जजमेंट और एनसीटी गजट रद्द होता है, लेकिन इसकी बात की बात थी। लेकिन इसमें जो नौकरी की बात है, नौकरी का कोई डर नहीं है, उनको किसी भी जाने का खतरा भी नहीं है, और ऐसा कहीं जजमेंट में लिखा भी नहीं गया कि नौकरी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से बीएड बाहर होगा। बस हाँ, उनके पेंशन स्कीम और उनके डायरी नंबर में, उनके डायरी सर्विस डायरी में संशोधन करने की बात कही गई है। और संशोधन में क्या है, उनका डायरी जो भी कहते हैं ना, ज्वाइनिंग होने के बाद उनको सर्विस डायरी मिलती है, जिसमें उसमें कुछ ना कुछ संशोधन करने की बात हाई कोर्ट ने इनसे कहा। यही खबर थी और वीडियो पसंद आता था दूसरी चीज़ है कि अभी इसमें कहीं ये नहीं लिखा है कि जजमेंट आप पूरा पढ़िए, कहीं ये नहीं लिखा है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में वीडियो बीएड बाहर होगा, यही खबर है। अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती से किसी भी अपडेट के लिए चैनल से जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथियों, नमस्कार, सभी का दिन शुभ हो, have nice day. और आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, बीएड अभी शामिल रहेगा और शामिल है और रहेगा भी। बाकी आने वाली भर्ती में क्या होगा बात की बात है, लेकिन अभी उनहत्तर हज़ार।